तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे, क्योंकि आपको यहाँ पर मिल रही है लगातार back to back winning match predictions। आप देख रहे हैं Gyan Kosh और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया और श्रीलंका के बीच होने वाले दूसरे ओडीआई मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा 4 अगस्त को इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग दोपहर 2:30 से आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में। हम इस वीडियो में बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की, पिच रिपोर्ट की, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, करेंगे टीम का कंपेरिजन और जानेंगे कौन सी टीम जीतने वाली है इस मुकाबले को। इसलिए अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो इन दोनों के बीच हमें एक बेहतरीन हाई स्कोरिंग जैकपॉट मुकाबला देखने को मिलने वाला है। पिछला मुकाबला भी काफी इंटरेस्टिंग हुआ था, लेकिन वो टाई हो गया था। इस बार भी इसी तरह का बेहतरीन जैकपॉट मुकाबला देखने को मिलेगा। देखते हैं कौन सी टीम मारेगी बाजी। बात करें अगर इन दोनों के बीच हुए हेड टू हेड मुकाबलों की, तो इन दोनों के बीच अभी तक कुल 169 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से 57 मुकाबलों में श्रीलंका की टीम जीती है, वहीं 99 मुकाबलों में इंडिया ने जीत हासिल की है, जबकि 12 मुकाबले नो रिजल्ट रहे हैं। हेड टू हेड मुकाबलों के अकॉर्डिंग यहाँ पर टीम इंडिया का पलड़ा काफी ज्यादा भारी नजर आ रहा है। अब बात करें अगर दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की, तो हमें श्रीलंका की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान चरित असालंका, अविष्का फर्नांडो, पाथुम निशांका, कुशाल मेंडिस, अकीला धनंजय, कामिंदु मेंडिस, वानिंदु हसरंगा, मथिसा पथिराना, महेश थिक्सना, असिता फर्नांडो और दिलशान मधुशंका। श्रीलंका की टीम देखने में काफी स्ट्रांग नजर आ रही है, क्या इस मुकाबले को जीत पाएगी? इससे पहले बात करेंगे हम क्या रहेगी टीम इंडिया की प्लेइंग 11। तो हमें इंडिया की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, रियान पराग, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और हर्षित राणा। दोनों ही टीमों का कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पर टॉप ऑर्डर में दोनों ही टीमें काफ़ी स्ट्रांग हैं और इनफॉर्म भी हैं। वहीं अगर मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो यहाँ पर मिडिल ऑर्डर में भी दोनों ही टीमें लगभग बराबर हैं। वहीं बॉलिंग लाइनअप की बात की जाए तो यहाँ पर बॉलिंग लाइनअप में भी दोनों ही टीमें लगभग बराबर नजर आ रही हैं। हल्का सा पड़ा यहाँ पर बॉलिंग लाइनअप में श्रीलंका का भारी है। तो इन दोनों के बीच हमें एक बेहतरीन हाई स्कोरिंग जैकपॉट मुकाबला देखने को मिल सकता है। अब बात करें अगर पिच रिपोर्ट की, तो ये मुकाबला खेला जाएगा आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में। यहाँ के बीच आमतौर पर बैटर्स और बॉलर्स दोनों के लिए ही काफ़ी फायदेमंद साबित होती है। यहाँ पर एवरेज स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं ओडीआई में। यहाँ के फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 230, वहीं सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 181 रन है। यहाँ का हाईएस्ट टोटल 375 है, वहीं लोएस्ट टोटल की बात की जाए तो 12 है। यहाँ पर अभी तक हाईएस्ट चेस 292 हुए हैं, वहीं लोएस्ट डिफेंड की बात की जाए तो 108 है। यहाँ पर आज जो भी टीम टॉस जीतेगी वो अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग पहले बैटिंग या बॉलिंग चूज करेगी, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग और सेकंड बैटिंग के जीतने का एवरेज लगभग बराबर है। यहाँ पर स्पिनर्स और पेसर्स दोनों ही तरह के बॉलर्स को बराबर मदद देखने को मिलती है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर दोनों ही तरह के बॉलर्स बराबर विकेट चटकाते हुए नजर आएंगे। हमने बात की दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 की, पिच रिपोर्ट की और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। अब वक्त है हमारी फाइनल प्रेडिक्शन का। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
टेलीग्राम को इसलिए ज्वाइन करना है क्योंकि वहाँ पर टॉस की अपडेट, match की अपडेट तो आती आती है, इसी के साथ सेशंस भी वहीं पर प्रोवाइड किए जाते हैं और जो अदर लीग चल रही है, अदर मैचेस चल रहे हैं, उनकी भी प्रेडिक्शंस आपको टेलीग्राम पर ही मिल जाती है, वो भी बिल्कुल ही फ्री। इसलिए ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिए। लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करें अगर अपने पर्सनल प्रेडिक्शन की, तो हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग इस मुकाबले में match winner रहने वाली है टीम इंडिया। हाँ दोस्तों, इंडिया इस मुकाबले को जीत रही है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर कुछ भी चेंजेस आते हैं तो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिए। टॉस के साथ साथ match और सेशंस की अपडेट भी वहीं पर मिल जाएगी। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।